Hello friends, I hope you all are fine. आज मैं आपको इस black and white check dress material का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बना के बताऊंगी। ये मैंने फाइव मीटर बुलन का ड्रेस मटेरियल लिया हुआ है। आप किसी भी फैब्रिक से ये ड्रेस बना सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं कि ये आपको आउटफिट कैसा लगा। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है तो thank you, अगर नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस आउटफिट को बनाने के लिए हमें इन मेज़रमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर हम सबसे पहले फैब्रिक को अच्छे से खोल लेंगे। खोलने के बाद हम सबसे पहले योक वाले पार्ट की cutting करेंगे। योक में भी हम पहले फ्रंट योक की cutting करेंगे। उसके लिए हम फैब्रिक को अपने साइज़ के अकॉर्डिंग फोल्ड कर लेंगे। यहाँ पर फ्रंट योक की ड्राफ्टिंग के लिए हम हाफ इंच के गैप पर एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। फिर उसी लाइन पर हम फ्रंट योक की ड्राफ्टिंग करेंगे। यहाँ पर मैं कॉलर वाला नेक बनाऊंगी तो उसके लिए मैंने पौने तीन इंच नेक ब्रॉडनेस ली हुई है और उसके बाद मैंने शोल्डर लेंथ का हाफ साढ़े सात इंच पर निशान लगाया है। आर्म होल लेंथ पर मैंने पौना इंच नीचे को ड्रॉप किया हुआ है। यहाँ पर मैंने शोल्डर लेंथ के इक्वल ही बैक का निशान लगाया हुआ है। अगर ये आपने यहाँ पर फ्रंट को मेज़रमेंट किया है तो आप फ्रंट का निशान ऐसे एग्जैक्टली लगा सकते हो, नहीं तो आप बैक से एक इंच कम भी फ्रंट रख सकते हो। यहाँ पर मैंने राउंड the waist के फोर्थ पार्ट पर निशान लगाया है और यहाँ से फिर फ्रंट आर्म होल और बैक आर्म होल की शेप दे ली है। मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच की लूजिंग दी है। यहाँ पर भी मैं बेस्ट का फोर्थ पार्ट रख लूँगी और डेढ़ इंच की लूजिंग दे लूँगी और फिर इन सभी पॉइंट्स को आपस में मिला दूँगी। यहाँ पर मैंने योक की टोटल लेंथ 15 इंच रखी है, जिसमें वन इंच सिलाई में चला जाएगा तो 14 इंच का योक रेडी हो जाएगा। अभी मैं योक की cutting कर लूँगी। मैं यहाँ पर कॉलर वाले नेक की cutting करूँगी। इसके लिए मैं बैक वाले पार्ट को पौना इंच बढ़ाकर रखूँगी। इसे जो हमारा कॉलर है वो अच्छे से सेट हो जाएगा। यहाँ पर अब हम बैक पार्ट की भी cutting कर लेंगे।
फ्रंट और बैक पार्ट की cutting करने के बाद मैं फ्रंट पार्ट की आर्म होल की शेप दे लूँगी। Collar नेक बनाने के लिए मैंने नेक की ब्रॉडनेस पौने तीन इंच रखी है। फ्रंट नेक की डीपनेस मैंने साढ़े तीन इंच ली है। यहाँ पर मैं बॉक्स बना के फ्रंट नेक की सर्कल में शेप दे लूँगी। ऐसे ही मैंने बैक नेक की डीपनेस पौना इंच रखी है। अभी मैं दोनों नेक की cutting कर लूँगी। यहाँ पर शर्ट collar जब भी लगाते हैं और फोल्ड करते हैं तो अंदर का फैब्रिक दिखता है। तो अंदर की तरफ फैब्रिक लगाने के लिए हम सबसे पहले ये फैब्रिक कट कर लेंगे। इसके लिए हम योक को रखेंगे और टू इंच ऊपर एक्स्ट्रा और टू इंच नीचे एक्स्ट्रा में निशान लगा लेंगे और शेप दे लेंगे। और अभी इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे और कट कर लेंगे। आजकल cuff sleeves बहुत ज़्यादा ट्रेंड में हैं। cuff sleeves की cutting के लिए हम इन मेज़रमेंट्स की ज़रूरत होती है। इन sleeves की cutting के लिए हम फैब्रिक को अपने साइज़ के अकॉर्डिंग डबल फोल्ड कर लेंगे और sleeves की टॉप वाली साइड से थ्री इंच पर निशान लगा के आर्म होल की शेप दे लेंगे। जब भी हम cuff sleeves में sleeves की लेंथ रखते हैं तो उसमें कफ की लेंथ को माइनस करके रखते हैं, उसमें भी हमें डेढ़ या दो इंच एक्स्ट्रा लेना होता है। यहाँ पर मेरी टोटल स्लीव की लेंथ है बाईस इंच, उसमें से ढाई इंच का कफ लेंथ है और साढ़े उन्नीस इंच ऊपर की sleeves रह जाती है। उसमें मैं डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखूँगी तो मैं बाईस इंच की sleeves रखूँगी। यहाँ पर मैंने sleeves की टोटल ओपनिंग सिक्सटीन इंच रखूँगी, यानी मैं आठ इंच पर निशान लगा लूँगी। अगर आपको sleeves की पफीनेस ज़्यादा चाहिए तो आप पूरी ब्रेथ भी रख सकते हो। यहाँ पर अब मैं इन दोनों पॉइंट्स को मिला लूँगी और sleeves की cutting कर लूँगी।
फिर यहाँ पर मैं फ्रंट आर्म होल की शेप दे लूँगी। यहाँ पर मैं arm hole length round the bust का फिफ्थ पार्ट रखूँगी और sleeves की ओपनिंग वाली साइड में ढाई इंच नीचे डाउन करके निशान लगाएंगे। इसे हम बाद में फोल्ड कर लेंगे और इन दोनों पॉइंट्स को आपस में मिला देंगे। ऐसे ही हम दूसरी स्लीव पर भी निशान लगा लेंगे। कफ बनाने के लिए मैं बुकरम की cutting कर लूँगी। मैंने 9 इंच चौड़ाई में और ढाई इंच लंबाई में बुकरम की cutting की है। अभी बुकरम को फैब्रिक पर अटैच करना है तो मैं एक कफ के लिए दो स्ट्रिप्स कट कर लूँगी। ऐसे में मुझे कफ के लिए चार स्ट्रिप्स कट करने होंगे। अभी मैं घेर की cutting करूँगी। घेर मैं कलीदार बनाऊँगी और कलियाँ काटने के लिए मैंने ये फार्मूला दिया हुआ है, जिससे आप कलियों की लेंथ और ब्रेथ निकाल सकते हैं। मैंने योक की लेंथ 14 इंच रखी है तो मैं 14 इंच ऊपर बढ़ाकर जितनी मुझे ड्रेस की लेंथ चाहिए उसके हिसाब से निशान लगा लूँगी। तो मैंने 43 पर निशान लगा लूँगी और 2 इंच एक्स्ट्रा यानी 45 पर निशान लगाऊंगी और पॉइंट्स को सीधा कर लूँगी। यहाँ पर कली की मैक्सिमम चौड़ाई है 20 इंच, तो मैं 20 इंच पर निशान लगा लूँगी। अभी मैं 20 इंच के हाफ 10 इंच पर निशान लगा लूँगी और इसी पॉइंट से 4-4 इंच दोनों तरफ ले लूँगी। अब इन सभी पॉइंट्स को आपस में मिला लूँगी। अभी आप देख सकते हैं कि ऐसे में मैंने अपनी एक कली की ड्राफ्टिंग कर ली है। अब इसे कट कर लेंगे। अभी इसी कली को उठाकर मैं दूसरी तरफ रख लूँगी और ऐसे में मेरी दो कलियाँ कट जाएंगी। इसी तरह मुझे छः कलियाँ कट कर लेनी है। ऐसे में मेरी छः कलियाँ कट कर रेडी हो गई। ऐसे में कलियों की stitching के लिए मैं तीन कलियाँ आगे के लिए और तीन कलियाँ पीछे के लिए स्टिच करके रख लूँगी। यहाँ पर मैं योक से stitching स्टार्ट करूँगी, तो इसके लिए मैं फ्रंट वाले योक पर इन दोनों स्ट्रिप्स को स्टिच कर लूँगी। क्योंकि ये मेरा वुलन का थिक फैब्रिक है तो जब भी आप स्टिच करो तो उसके बाद आयरन कर लो, क्योंकि इससे फैब्रिक सेट हो जाता है और जब हम नेक्स्ट स्टिच करते हैं या ऊपर से सिलाई लगाते हैं तो वो अच्छे से सेट हो जाती है और फिनिशिंग अच्छी आती है। स्ट्रिप को स्टिच करने के बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक रहता है उसको हम कट कर लेंगे।
यहाँ पर हम स्ट्रिप्स को अंदर के साइड में फोल्ड करके तरपाई कर सकते हैं या आप सिलाई भी लगा सकते हैं। मैं यहाँ पर तरपाई करूँगी। यहाँ पर फ्रंट और बैक के शोल्डर्स को आपस में स्टिच कर लेंगे। शोल्डर्स को स्टिच करने के बाद मैं यहाँ पर collar लगाऊँगी। तो collar लगाने के लिए मैं नेक का मेज़रमेंट करूँगी। यहाँ पर मेज़रिंग टेप से collar की लेंथ की मेज़रमेंट करने के लिए हमें फैब्रिक को बिना खींचे हुए धीरे-धीरे collar की मेज़रमेंट कर लेनी है। तो यहाँ पर collar की टोटल लेंथ साढ़े सोलह इंच आई। तो मुझे उसी हिसाब से बुकरम लेनी है और बुकरम को एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। लाइन ड्रॉ करने के बाद मैं collar का हाफ सवा आठ इंच पर निशान लगा लूँगी। यहाँ पर मैं शर्ट collar बना रही हूँ तो मैं अंदर की तरफ ढाई इंच का निशान और collar के बाहर की तरफ तीन इंच का निशान लगाऊँगी। आप यहाँ पर चाहो तो collar को बाहर की तरफ शेप देने के लिए इसको अपनी चॉइस से बढ़ा सकते हो, पर मैंने यहाँ पर आधा इंच आगे की तरफ बढ़ाया है। अभी मैं इन सभी पॉइंट्स को आपस में मिला दूंगी और फिर मैं बुकरम की cutting कर लूँगी। यहाँ पर हमें बुकरम को काटते समय अच्छे से पकड़ना है ताकि ये खिसके ना और बुकरम की cutting ख़राब ना हो। यहाँ पर collar के लिए बुकरम cutting करने के बाद हमें इस फैब्रिक पर पेस्ट कर लेना है। फैब्रिक पर पेस्ट करने के बाद हमें आधा इंच बढ़ाकर फैब्रिक को कट कर लेना है। इसी तरह हमें एक और स्ट्रिप कट कर लेनी है। अभी हमें collar की stitching के लिए बुकरम को जिस फैब्रिक पर पेस्ट किया है उसे नीचे की तरफ पर फोल्ड कर लेंगे और स्टिच कर देंगे। अभी हम इस फैब्रिक को दूसरे फैब्रिक पर सेट करके तीनों साइड से स्टिच कर लेंगे। Collar को स्टिच करने के बाद हम collar की अंदर की तरफ कट्स लगा लेंगे, जिससे हमारा collar अच्छे से टर्न हो जाएगा। अभी यहाँ पर हम collar को अच्छे से फोल्ड करके इसको आयरन से सेट कर लेंगे और उसके बाद हम collar को हाफ में कट लगा लेंगे। जैसे हमने collar को हाफ में कट करा है, ऐसे ही बैक वाले योक पार्ट को बीच में से सेंटर में कट लगा देंगे। Collar को योक वाले पार्ट पर स्टिच करने के लिए हम अंदर की तरफ से रखेंगे। तो हम दोनों सेंटर के पॉइंट्स को आपस में मिला के collar को पहले एक तरफ स्टिच करेंगे।
ऐसे में कॉलर दोनों साइड में बराबर से बैठेगी। अब ऐसे ही मुझे सेकंड हाफ की कॉलर को स्टिच कर लेना है। यहाँ पर कॉलर को स्टिच करने के बाद मुझे बाहर की तरफ फोल्ड करना है। आप यहाँ पर आयरन से भी फोल्ड करके अच्छे से सेट कर सकते हो और फिनिशिंग देते हुए बाहर की तरफ सिलाई लगा लेनी है। अब ये सिलाई मैं कॉलर की चारों तरफ लगा लूँगी। ये सिलाई हमें बहुत ही अच्छे से लगानी है क्योंकि इस सिलाई पर ही कॉलर की फिनिशिंग डिपेंड होती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरी कॉलर बनकर रेडी हो गई है। अब मैं इसे हाफ में फोल्ड करूँगी और कॉलर को अच्छे से सेट कर लूँगी। आप यहाँ पर चाहो तो योक के फ्रंट पार्ट को ऊपर नीचे करके बटन्स लगा सकते हो, पर मैं यहाँ नीचे से स्ट्रिप लगा के फ्रंट योक को आगे से क्लोज़ कर दूँगी। यहाँ मैंने योक की लेंथ पंद्रह इंच रखी है तो मैं नीचे से साढ़े सात इंच पर निशान लगाऊंगी, तो ऊपर से मेरा नेक साढ़े सात इंच रह जाएगा। तो मैं यहाँ स्टिचिंग ऊपर की तरफ से लगाने स्टार्ट करूँगी और नीचे मैंने साढ़े सात इंच पर स्ट्रिप रखी हुई है, तो फिर मैं स्ट्रिप को साथ में सिल लूँगी। और ऐसे ही मैंने दूसरे पार्ट को भी सिल लेना है और फिर उसे क्लोज़ करके स्ट्रिप पर स्टिच कर लेना है। ऐसे में मैंने अपने फ्रंट योक को स्टिच कर लिया है। अब मैं यहाँ ऊपर से बटन्स लगा दूँगी। अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने तीन कलियों को आपस में स्टिच कर लिया है। अब मैं इन कलियों को सेंटर पॉइंट निकालूंगी और फिर बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट के सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए दोनों तरफ कलियों से स्टिच कर लूँगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दोनों तरफ से थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक है, तो हम इस एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेंगे। यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि मैंने बैक और फ्रंट पार्ट को रेडी कर लिया है। अभी यहाँ पर मैं दोनों तरफ से ड्रेस को फिटिंग दे लूँगी और नीचे से भी फोल्ड कर लूँगी। यहाँ पर नीचे से फोल्ड करने के लिए मैं पहले हाफ इंच और फिर एक इंच का फोल्ड करूँगी। अभी मेरा ड्रेस रेडी हो गया है। अब मैं इस पर स्लीव्स स्टिच करूँगी। कफ बनाने के लिए मैं पहले बुकरम को स्ट्रिप्स पर पेस्ट कर लूँगी, फिर एक तरफ से फोल्ड करके बुकरम पर स्टिच लगा लेंगे।
और स्टिच लगाने के बाद इसे वैसे ही दूसरे फैब्रिक पर रखना है, जैसे हमने collar में रखा था, और फिर तीनों तरफ से स्टिच कर लेंगे और नीचे की तरफ से आधा इंच बढ़ाकर ऊपर की तरफ रखेंगे। यहाँ पर मैं तीनों साइड से स्टिच लगा के कफ को फोल्ड कर लूँगी और कोई नुकीली चीज़ लेकर कफ के कॉर्नर को अच्छे से निकाल लूँगी। यहाँ पर मैं अब स्लीव्स की साइड्स को हाफ इंच में टर्न कर लूँगी। ये सिलाई मैं स्लीव्स के दोनों तरफ लगा लूँगी। ये सिलाई हमने स्लीव्स के साइड में ढाई से तीन इंच तक लगानी है। अभी यहाँ पर मुझे स्लीव्स का सेंटर निकाल के प्लीट्स डालनी है, तो ये प्लीट्स आप पूरी स्लीव में एक साइड को भी डाल सकते हैं, पर मैंने ये प्लीट्स दोनों साइड से सेंटर की तरफ डाली हैं। एक साइड की तरफ प्लीट्स डालने के बाद हमने काफ को मेज़र करके देख लेना है कि फैब्रिक एक्स्ट्रा में तो नहीं बचा हुआ है। अगर एक्स्ट्रा में फैब्रिक बचा है तो हम एक प्लीट और डाल लेंगे। अभी दोनों साइड में प्लीट्स डालने के बाद हम कफ को स्लीव से स्टिच कर लेंगे और ऐसे ही हम दूसरी साइड में भी प्लीट्स डाल लेंगे। अभी हम कफ को स्लीव्स की रोंग वाली साइड में रखेंगे और इन दोनों के सेंटर पॉइंट को मिलाते हुए स्टिच कर लेंगे। अभी कफ को स्टिच करने के बाद हम राइट वाली साइड में टर्न करेंगे और फिर सिलाई लगा लेंगे। यहाँ पर हमने सिलाई कफ के चारों तरफ लगानी है और बहुत ही फिनिशिंग के साथ लगानी है। अभी मैंने स्लीव्स के नीचे की तरफ ढाई इंच पर निशान लगाया है, वहाँ पर हम सिलाई लगाने स्टार्ट करेंगे और स्लीव्स की फिटिंग दे लेंगे। स्लीव्स की फिटिंग देने के बाद हम स्लीव्स को सीधा करेंगे। यहाँ पर भी हम कफ पर ऊपर नीचे करके बटन्स लगा लेंगे। अभी हम स्लीव को योक से स्टिच कर लेंगे। इसके लिए हम स्लीव्स को सीधा और योक वाले पार्ट को उल्टा करेंगे और सिलाई लगा लेंगे। जब भी हम स्लीव्स को स्टिच करने लगते हैं तो हमें फ्रंट वाले आर्म होल की तरफ से सिलाई लगानी है।
अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा ये फ़्रॉक बनकर रेडी हो गया है। आप ये फ़्रॉक नी लेंथ तक या फुल लेंथ तक बना सकते हैं और मैंने इसे बटन लगा के रेडी कर लिया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you for watching.